नमस्कार दोस्तों, आज हम टेंथ क्लास का जो अपडेटेड सिलेबस है उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं और इसमें ये भी चर्चा करेंगे कि कौन सा क्वेश्चन किस टाइप का रहेगा, कैसे रहेगा, फर्स्ट टर्म में कितने एमसीक्यू रहेंगे, सेकंड टर्म में कितने एमसीक्यू रहेंगे, किस तरह से पेपर होगा, उसके बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले ये जो फर्स्ट टर्म है, प्रथम सत्र मतलब फर्स्ट टर्म, ये जो फर्स्ट टर्म है, फर्स्ट टर्म की जो परीक्षा है, एग्ज़ाम है, उसमें पूरे क्वेश्चन जो है वो कैसे रहेंगे, बहुविकल्पात्मक प्रश्न। यहाँ पूरे प्रश्न ये कैसे रहने वाले, बहुविकल्पात्मक मतलब एमसीक्यू टाइप रहने वाले हैं। तो ये सबसे आपके लिए अच्छी खबर है। और हम हर एक एमसीक्यू मतलब हर एक ग्रामर के टॉपिक के ऊपर एमसीक्यू पब्लिश करने वाले हैं, जिससे आप प्रैक्टिस कर सको और आपको बहुत सारी हेल्प हो जाएगी। और हमने एक ज्ञान ऐप बनाया है, ज्ञान ऐप नाना शिंदे, यदि आप ऐसा प्ले स्टोर पर सर्च करोगे तो आपको वहाँ हर एक टॉपिक पर क्विज़ मिलेगा डिजिटल मेथड में, और आप आसानी से और इन्जॉय करके वो क्विज़ कर सकते हो। तो आप उस ऐप को, ज्ञान ऐप नाना शिंदे, इसे ज़रूर डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए, आपको उससे भी काफ़ी हेल्प हो जाएगी, क्योंकि हम वहाँ अलग-अलग तरह के क्विज़ अपडेट करते रहते हैं, नोट्स अपडेट करते रहते हैं, तो आपको उससे काफ़ी हेल्प होगी। तो चलिए अभी हम यूट्यूब पर भी क्विज़ अपडेट करने वाले हैं, उसका भी वीडियो बनाने, बनाने वाले हैं, तो कोई टेंशन नहीं, कोई डरने की बात नहीं है। तो सबसे पहले संधि कार्य है, तो आपको कुछ संधि डिलीट भी की है, जैसे व्यंजन संधि जो है यहाँ जश्तो संधि है, वर्गीय प्रथम वर्ण से तृतीय वर्ण परिवर्तनम, और जो है दूसरी है अनुनासिक संधि, मतलब प्रथम वर्ण के जगह पर पंचम वर्ण करना, ठीक है। ये भी एमसीक्यू टाइप ही, पूरा पेपर एमसीक्यू रहेगा। विसर्ग संधि में आपको उत्व संधि है और स श श की संधि है, और जिसमें जो रत्व संधि थी, लोप संधि थी, वो डिलीट हो चुकी है। तो इस तरह से ये संधि कार्य रहेगा, आपको एमसीक्यू रहेगा। इसके ऊपर भी हमने ज्ञान ऐप में क्विज बनाया, आप वो देख सकते हो, हर एक टॉपिक के ऊपर आप देख सकते हो। उसके बाद समास, अभी समास में तत्पुरुष समास है, अव्ययीभाव समास है, द्वंद्व समास है। तो उसमें जो बहुव्रीहि समास था वो डिलीट हो चुका है, आपको इस बार पढ़ने के लिए नहीं है। और द्वंद्व समास में भी केवल इतर इतर द्वंद्व समास है, और हमने सबके ऊपर वीडियो बनाए हैं, क्विज बनाए हैं। उसके बाद प्रत्यय जो है क्वेश्चन थ्री, उसमें तद्धित प्रत्यय मतुप त्व, इसमें जो तल प्रत्यय था, तल और ठक ये डिलीट हो चुके हैं, आपको सिर्फ तद्धित में मतुप और त्व है, और स्त्री प्रत्यय में सिर्फ टाप है आपको पढ़ने के लिए, तो काफ़ी सारा डिलीट भी हो चुका है। उसके बाद वाच्य परिवर्तनम, तो लट लकार में सिर्फ आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आप आत्मनेपद का जो लट लकार है उसे याद कर लीजिए, जैसे सेवते, सेवेते, सेवन्ते, लभते, लभेते, लभन्ते, ऐसा, तो उसके आपको हेल्प हो जाएगी। तो कैसे चलेगा, सेव्यते, सेव्यते, सेव्यन्ते, इस तरह से वो चलेगा। तो आप वो वाच्य परिवर्तन का वीडियो यदि देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा। उसके बाद समय है, तो समय भी वो, वो जैसा है वैसा ही रहेगा, आपको इससे पहले जैसा रहता था वैसे ही रहेगा। तो सपाद, सार्ध, पादोन, इसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाया और क्विज भी है।
उसके बाद अव्यय है, अव्यय के ऊपर भी हमने वीडियो बनाए, ये सब अव्यय आपको है और इसके ऊपर वीडियो भी है, क्विज भी है, तो आप वो भी देख सकते हो। उसके बाद जो है अव्यय पदानी जो है अभी तो देख लिया हमने। उसके बाद सेवन क्वेश्चन जो है अशुद्धि संशोधनम, तो अशुद्धि संशोधन के ऊपर भी हमने वीडियो बनाए, ठीक है, तो ये भी आपको टॉपिक रहने वाला है। अभी यहाँ उन्होंने कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क के लिए बताया नहीं है, तो जैसे ही उनका सैम्पल पेपर पब्लिश हो जाता है तुरंत हम आपको बता देंगे और एक्सप्लेन भी करेंगे कि कैसे कैसे आपको प्रिपरेशन करनी है और क्या-क्या करना है और क्या-क्या नहीं करना है। तब तक आप स्टडी करते रहिए जो आपके सामने है, और एमसीक्यू है तो उस तरह से आप प्रैक्टिस करते रहिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट जो है वो पंच प्रश्नानाम निर्माणम, ठीक है, तो यहाँ प्रश्न निर्माण है और ये पठित अवबोधन है, मतलब ये चैप्टर पर ही डिपेंड रहेंगे, आपके जो आपके जो चैप्टर है उस पर ही आपको पूछा जाने वाला है। उसके बाद शब्दार्थ चयनम, प्रसंगानुकूलम समुचितम शब्दार्थ चयनम। यहाँ क्या होता है, आपको एक सेंटेंस दिया जाता है, उसके तीन ऑप्शन, क्योंकि एमसीक्यू तो ऑप्शन तो रहेंगे ही, तो उसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है और जिस शब्दों के जगह पर आपको कोई दूसरा शब्द ऐड करना है तो उसके नीचे अंडरलाइन दिया जाएगा और उसके सिमिलर वर्ड आपको ढूंढना है, उसी शब्दार्थ चयनम कहा जाता है। सिंपल क्या है कि यहाँ पर्याय शब्दों की बात की गई है, तो आप हर एक चैप्टर में जो पर्यायवाची शब्द है उन्हें रिवाइज कीजिए, याद कीजिए, अभी से ही पढ़ाई शुरू कर दीजिए। उसके बाद जो टेन नंबर का क्वेश्चन वो है भाषिक कार्य। अभी भाषिक कार्य आपको रहेगा और ये एमसीक्यू रहेगा, क्योंकि फर्स्ट जो फर्स्ट टर्म है वो पूरी एमसीक्यू है, तो एमसीक्यू रहेगा। तो कर्ता पहचानो, क्रियापद पहचानो, विशेषण पहचानो, पर्याय पद, विलोम पद, इस तरह के आपको क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो अभी हम देख लेते हैं कि फर्स्ट जो टर्म है उसमें कौन कौन से चैप्टर आपको पढ़ने के लिए। फर्स्ट चैप्टर है शुचि पर्यावरणम, सेकेंड चैप्टर है बुद्धिर्बलवती सदा, और चतुर्थ चैप्टर मतलब थर्ड जो है व्यायाम सर्वदा पथ्य, वो डिलीट किया है। तो चतुर्थ पाठ डायरेक्ट शिशुलालनम, पंचम पाठ जननी तुल्यवत्सला, इस तरह से। उसके बाद जो है जो वार्षिक परीक्षा, जिसे वार्षिक परीक्षा मतलब सेकंड टर्म कहते हैं, वर्णनात्मक है। तो इसमें कैसे रहेगा, तो एक गद्यात्मक मतलब अनसीन पैसेज रहेगा, जैसे अभी तक आपने जो अनसीन पैसेज किया सेम उसी तरह से रहेगा। उसमें एक पदेन रहेगा, शीर्षक टाइटल लिखो, अनुच्छेद आधारित भाषिक कार्य भी रहेगा। भाषिक कार्य मतलब जैसे कर्ता पहचानो, क्रियापद पहचानो, इस तरह से आपको क्वेश्चन रहेंगे, विशेषण पहचानो, पर्याय पद, विलोम पद, इस तरह से आपको रहेगा। और ये क्वेश्चन है, ये जो है भाषिक कार्य, मतलब ये अपठित में जो भाषिक कार्य होता है, इसके लिए आपको मतलब ये एमसीक्यू रहेगा, तो यहाँ कोई डरने की बात नहीं है, एमसीक्यू रहेगा तो आपको उसमें से ही पूछना है। उसके बाद जो रचनात्मक कार्य है, अभी देखिए फर्स्ट टर्म में आपको ना ही पत्र लेखन है, ना ही चित्र वर्णन है, ना ही अनुवाद है, ठीक है, कुछ भी नहीं है। तो ये सब सेकेंड टर्म में है। तो पत्र है औपचारिक अनौपचारिक, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आपको ये मंजूषा मतलब बॉक्स मतलब एमसीक्यू टाइप, सॉरी ये फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप रहता है, तो कोई फर्क नहीं है, ठीक है। आपने अभी तक जो प्रैक्टिस की, अभी तक जो आपने एग्जाम दिए, उसमें जिस तरह से पत्र रहता है कि ऊपर एक पत्र दिया जाता है और उसे फिल करना होता है और उसके लिए भी बॉक्स दिया जाता है, उसमें से ही आपको शब्द वहाँ फिल करने हैं, तो कोई टेंशन नहीं। उसके बाद चित्र वर्णन, तो चित्र वर्णन के ऊपर अभी हमने काफ़ी सारी वीडियो बनाए हैं, वो पत्र लेखन कैसे करना चाहिए उसके बारे में भी हमने बहुत सारी ट्रिक बताई है और दो तीन वीडियो हमने बनाए पत्र लेखन के ऊपर, तो अभी वो देख लीजिए। चित्र वर्णन कैसे करना है उसके बारे में भी है। अभी चित्र वर्णन या फिर अनुच्छेद, दोनों में से आप कोई एक कर सकते हो। अनुच्छेद मतलब वो चित्रलेखन की तरह ही होता है, बहुत सिंपल होता है, बस वहाँ चित्र दिया नहीं जाता है, उसके भी आपको पांच सेंटेंस बनाने होते हैं। तो आप दोनों में से कोई एक कर सकते हो, या तो चित्र वर्णन कीजिए या तो अनुच्छेद कीजिए। उसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर फोर, अभी सेकंड टर्म की बात कर रहे हैं हम, तो हिंदी भाषायाम मतलब आपको यहाँ अनुवाद है, पांच वाक्य को अनुवाद करना है, एक सेंटेंस एक मार्क के लिए रहता है, ठीक है। अभी फिफ्टी फिफ्टी मार्क का पेपर तो देख, देखा देखना पड़ेगा कि कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क के लिए है, तो थोड़ा उसके लिए वेट करेंगे। अभी मैं कुछ कमेंट नहीं करूँगा कि ये क्वेश्चन कितने मार्क का, मगर पहले साल, इससे पहले जो पहला साल था उसमें एक क्वेश्चन मतलब एक सेंटेंस एक मार्क के लिए रहता था। अभी देखते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव जो है गद्यांशम अधिकृत्य, हाँ ये सीन पैसेज है, ठीक है। गद्यांश मतलब सीन पैसेज, चैप्टर के ऊपर ही आएगा, मगर इसमें क्या है, एक पदेन उत्तरत रहेंगे और पूर्ण वाक्य न रहेंगे, बस इसमें कोई भाषिक कार्य नहीं रहेगा। क्योंकि पहले कैसे होता था, भाषिक कार्य रहता था हर सीन पैसेज में, अनसीन पैसेज में, मगर अभी सेकंड टर्म में अनसीन पैसेज में भाषिक कार्य है मगर सीन पैसेज में नहीं। उसी तरह से पद्यांश, पद्यांश मतलब आपको एक श्लोक दिया जाएगा और उसमें भी एक पदेन और पूर्ण वाक्य न, ठीक है। तो ये तीन तीन मार्क का क्वेश्चन रहता था इससे पहले, अभी देखा देखना पड़ेगा कि कितने मार्क का क्वेश्चन है। उसके बाद नाट्यांश, नाट्यांश मतलब अभी जो चैप्टर होता है उसी में से किसी एक चैप्टर का मतलब एक टॉपिक दिया जाएगा और उसके ऊपर आपको एक पदेन पूर्ण वाक्य न प्रश्नोत्तर करने हैं, ठीक है। तो ये कोई एमसीक्यू नहीं रहने वाला, ये सीन पैसेज आपको दिया जाएगा, तो ये ध्यान रखना है। उसके बाद अन्वय है, क्वेश्चन नंबर एट में अन्वय है या भावार्थ है। अभी अन्वय और भावार्थ क्या होता है उसके बारे में भी हमने चर्चा की, उसके उसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाया है। और ये भी मंजूषा है, मतलब बॉक्स दिया जाएगा आपको, मतलब ऐसा कुछ नहीं कि आपको अन्वय याद करके जाना, नहीं, आप सिर्फ श्लोक के मीनिंग याद याद कीजिए या श्लोकों को रिवाइज कीजिए, उनका मीनिंग समझ लीजिए कि श्लोक का मीनिंग क्या है। और ये चैप्टर में से रहेगा, ऐसा नहीं कि आपको चैप्टर के बाहर से या किताब के बाहर से पूछा जाएगा, नहीं, बिल्कुल नहीं। या सरल सरल दिया है कि पठित अवबोधनम, और इसलिए टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं। उसके बाद घटनाक्रम, तो घटनाक्रम मतलब क्या होता है, आपकी जो चैप्टर की स्टोरी होती है, किसी भी एक चैप्टर के ऊपर कुछ सेंटेंसेस आगे पीछे दे जाते, उसे आपको सही सीक्वेंस में लाना है। तो इस तरह से नाइन क्वेश्चन है। तो इसमें कौन कौन से चैप्टर है, तो चैप्टर नंबर सिक्स सुभाषितानी है, सेवन सौहार्दम प्रकृति शोभा है, अष्टम पाठ विचित्र साक्षी, और नाइन्थ जो है सूक्त यह, बस ये इतने ही चैप्टर है, मतलब चार ही चैप्टर है। तो इसके लिए आप क्या क्या पढ़ सकते हो, शमुषी बुक तो अभी मैंने बता दिया, अभ्यासवान भव और व्याकरण रीति ये दो बुक है।
अभी ये कहाँ मिलेगी आपको, तो आप यदि N C E R T dot com पर जाओगे तो वहाँ बिल्कुल फ्री में यदि आप टेंथ क्लास सिलेक्ट करोगे, टेंथ क्लास sanskrit, तो आपको अभ्यासवान भव और व्याकरण नीति बिल्कुल फ्री में मिल जाती है। आप इसे डाउनलोड करके इनके थ्रू भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो इस तरह से हमने आज चर्चा की है। तो आप वो ज्ञान ऐप भी डाउनलोड कीजिए, उसमें काफ़ी सारी आपको हेल्प होने वाली है, मदद होने वाली है। तो ज्ञान ऐप नाना शिंदे आप ऐसा प्ले स्टोर पर सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। आगे चलकर हम हर एक टॉपिक पर क्विज़ बनाने वाले हैं और वो उस ऐप में भी पब्लिश करेंगे और यहाँ भी उसका वीडियो बनाएंगे, जिससे आपको समझने में और सीखने में प्रैक्टिस के लिए आसानी हो। तो आज के लिए इतना ही, thank you.